Hello बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL CLASSES में। तो बच्चों आज हम class 8 learnwell smart science का chapter number 18 Pollution of Air and Water के जो एक्सरसाइज के Question Answers हैं वो हम इस वीडियो में कंप्लीट स्टडी करने वाले हैं। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। और हमने इस learnwell smart science class 8 का जो ये बुक है इसके सभी चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशंस वीडियो और Question Answers वाले वीडियो हमने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड किए हैं। अगर आपको किसी भी चैप्टर का वीडियो देखना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, तो वहाँ से आप बाकी के चैप्टर्स की वीडियो देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप अपने क्लासमेट्स के साथ में इस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। That is I humble request you. So let us start the video. सबसे पहले हम देखते हैं लेटेस्ट प्रैक्टिस के जो क्वेश्चंस, उनमें फर्स्ट क्वेश्चन एमसीक्यूज टाइप का है, मल्टी, जिसमें पहला क्वेश्चन है drinking contaminated water can cause disease like, ठीक है, तो कॉन्टामिनेटेड वाटर के यूज से और टाइफाइड जो डिजीज़ है वो कॉज होती है। सेकंड क्वेश्चन है the gas responsible for global warming, global warming के लिए जो गैस रेस्पॉन्सिबल है वो है आपका कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट है the gas that mix with blood and prevent it from carrying oxygen, यानी कि वह कौन सी गैस है जो कि हमारे ब्लड के साथ में मिलकर ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन के लेवल को रिड्यूस करती है ब्लड में, तो वो है आपका कार्बन मोनोऑक्साइड गैस, ठीक है, जिसे सीओ कहते हैं। नेक्स्ट है chemical method of the purifying water, water को प्यूरिफाइंग करने का जो केमिकल मेथड है वो है आपका एडिंग क्लोरीन टैबलेट, ठीक है। आगे फिल इन द ब्लैंक्स देख रहे हैं, जिनमें पहला क्वेश्चन है kill germs present in water, ठीक है, तो और इनरिच इन ऑक्सीजन, मतलब ऑक्सीजन को रिच करती है, वो है ओजोन, ठीक है, ओजोन जो है जर्म्स को किल करती है और ऑक्सीजन को पानी में रिच करती है। नेक्स्ट है examples of green house gases, तो सी ओ टू और मीथेन, ठीक है, ये एग्जाम्पल्स है। नेक्स्ट है नेचुरल फिनोमिनन लाइक, ठीक है, एक तो वॉल वोल्केनिक एरप्शन और एक डस्ट स्टॉर्म, ये नेचुरल फिनोमिनन है दोनों ही, ठीक है, जो कि एयर को पॉल्यूशन कर, मतलब एयर पॉल्यूशन करते हैं, एयर को पॉल्यूटेड करते हैं। नेक्स्ट है the create a hole in the ozone layer, ठीक है, सी एफ सी जो होती है वो ओजोन लेयर, लेयर जो है उसमें होल को क्रिएट करती है।
नेक्स्ट देख रहे हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि मैच द फॉलोइंग है। तो पहले देख रहे हैं सी एफ सीज, ठीक है। सी एफ सीज आपका मैच होगा सिक्स से, मतलब डैमेज टू ओजोन लेयर, मतलब सी एफ सी से ओजोन लेयर, लेयर जो है डैमेज होती है, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन मैच होगा आपके increase the level of carbon dioxide, मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट है क्योटो प्रोटोकॉल, तो क्योटो जो प्रोटोकॉल है वो मैच होगा आपका वन से, ठीक है। Reduce the emission of green house gases, मतलब ग्रीन हाउस गैसेज के एमिशन पर को रिड्यूस करने में मदद करता है क्योटो प्रोटोकॉल। नेक्स्ट है सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड आपका मैच होगा एसिड रेन से। नेक्स्ट है C N G, C N G आपका मैच होगा क्लीन फ्यूल से, ठीक है। और नेक्स्ट है हाइड्रो एनर्जी, हाइड्रो एनर्जी आपका मैच होगा पॉल्यूटिंग, नॉन पॉल्यूटिंग गैस से, मतलब hydro energy non polluting gas है, ठीक है। आगे देख रहे हैं हम true false, eutrophication is a increase the level of oxygen in water bodies, ठीक है। तो ये फॉल्स है क्योंकि इंक्रीज नहीं करती है, ये डिक्रीज करती है। नेक्स्ट है air pollution is only caused, ठीक है, नेचुरल सोर्सेज, तो एयर पोल्यूशन सिर्फ नेचुरल सोर्सेज से कॉज नहीं होता, ठीक है, कुछ ह्यूमन मेड सोर्सेज से भी कॉज होता है, सो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। नेक्स्ट है particulate matter consist of tiny particles, ठीक है, पर्टिकुलर पर्टिकुलेट मैटर्स में टिनी पार्टिकल्स कंसिस्ट होते हैं, ये सही है, बिल्कुल ट्रू है। नेक्स्ट है oil spills have a negative effect on aquatic life, तो बिल्कुल ये भी सही है। ऑयल स्पिल्स होती है, ठीक है, सीज वगैरह में या रिवर्स में, तो उससे एक्वाटिक लाइफ के लिए नेगेटिव इफेक्ट होता है। नेक्स्ट है potable water has distinct taste, तो ये फॉल्स है, पोर्टेबल वाटर का कोई टेस्ट नहीं होता, वो टेस्टलेस होती है, होता है, ठीक है। आगे देख रहे हैं एसर्शन बेस्ड क्वेश्चन, तो पहला हमारा पहले देखते हैं एसर्शन। एसर्शन है कि the government is taking people to use C N G as fuel, ठीक है। तो ये एसर्शन है कि गवर्नमेंट जो है लोगों को सलाह देती है कि इस सी एन जी को एज ए फ्यूल यूज करो। अब इसका रीज़न क्या है कि C N G is a clean fuel, तो ये भी रीज़न भी सही है, ठीक है। गवर्नमेंट इसलिए तो सलाह देती है कि सी एन जी यूज करो क्योंकि सी एन जी क्लीन फ्यूल है, क्लीन फ्यूल है, ठीक है। तो हमारा होगा ऑप्शन नंबर वन, बहुत ए और R correct and R, R is correct explanation of A. Next देख रहे हैं केस बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें ये हमारा पैराग्राफ है, इसे हमें कंप्लीट स्टडी करना है और फिर क्वेश्चंस के हमें आंसर देने हैं।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what has caused the discolouration of Taj Mahal. ठीक है, ताजमहल का जो डिस्कलरेशन हो रहा है उसका कॉज क्या है? तो वाटर पॉल्यूटेंट और एयर पॉल्यूटेंट। ठीक है, ये दोनों ही कॉज है। सो ऑप्शन आपका होगा both A and B. Next है, what is the source of pollutants that are causing marble cancer. ठीक है, मार्बल कैंसर को कॉज करने वाले जो सोर्सेज हैं वो है industries locate in around Agra. Agra के अराउंड जो है इंडस्ट्रीज लोकेट है, उनसे काफ़ी पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं और वो ताजमहल को, ताजमहल की जो मार्बल है उसको ख़राब करते हैं। नेक्स्ट है an example of an clean fuel. Clean fuel का एग्जांपल आपका एलपीजी है। आगे देख रहे हैं कुछ short type, very short type के Question Answers, जिनमें पहला क्वेश्चन है what are the substances that cause pollution. ठीक है, तो वो सब्सटेंसेस जो कि पॉल्यूशन को कॉज करते हैं उन्हें हम पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। आंसर पॉल्यूटेंट्स। और नेक्स्ट है write the full form of C F C. C F C, C का मीन्स क्लोरो, एफ का मीन्स फ्लोरो और सी का मीन्स कार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, सी एफ सी। नेक्स्ट है name any two green house gases. तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन ये दोनों ही ग्रीन हाउस गैसेज हैं। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। नेक्स्ट है name any two disease caused by breathing polluted air. ठीक है, पॉल्यूटेड एयर को ब्रीथ करने से जो डिजीज कॉज होती है वो है आपकी अस्थमा और ट्यूबरक्लोसिस, जिसे टीबी भी कहते हैं, ट्यूबरक्लोसिस। आगे देख रहे हैं शॉर्ट टाइप के Question Answer, जिनमें पहला क्वेश्चन है हमारा what is acid rain. तो इसका आंसर है the oxy the oxide of sulphur and nitrogen. Nitrogen और सल्फर दोनों गैस के जो ऑक्साइड है that are present in air, जो कि एयर में प्रेजेंट होते हैं, वो रिएक्ट करते हैं एटमॉस्फेरिक वाटर वेपर के साथ में रिएक्ट करते हैं और फॉर्म और बनाते हैं। सल्फर तो सल्फरिक एसिड बनाता है और नाइट्रोजन नाइट्रिक एसिड बनाता है। ठीक है, और these acid mix with rain water, मतलब ये एसिड जो होते हैं रेन वाटर के साथ में मिक्स होते हैं और जिससे वो रेन वाटर को या फिर रेन को एसिडिक बना देते हैं। ठीक है, इसको हम एसिड रेन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है what is green house effect. Green house effect क्या है? तो देखो, as sunrays enter into the earth atmosphere, मतलब जैसे ही सनरेज अर्थ एटमॉस्फेयर में एंटर करती है, some of these are absorbed by earth surface, मतलब इनमें से कुछ जो रेज होती है अर्थ सरफेस के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है और वाइल सम आर रिफ्लेक्टेड, और कुछ जो है रिफ्लेक्ट हो जाती है वापस स्पेस में, ठीक है। These reflected rays are trapped by some gases. तो ये जो रिफ्लेक्टेड रेज होती है ना, वो कुछ गैसेज के द्वारा ट्रैप होती है। और कौन कौन सी गैसेज जो कि इन रेज को ट्रैप करती है, वो है कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन, ठीक है, जिसे सी एच फोर कहते हैं। ये दोनों गैसेज इस रिफ्लेक्टेड सन रेज को वापस जाने वाली सन रेज को ट्रैप कर लेती है। प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर, ये दोनों गैसें भी एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है, ये ट्रैप कर लेती हैं, जिससे जो अर्थ का एटमॉस्फेयर है वो वार्म हो जाता है, मतलब उसकी उसका जो हीट है बढ़ जाता है। दिस नेचुरली अकरिंग फिनोमिनन, तो ये नेचुरली जो फिनोमिनन है जो कि अकर होती है, ठीक है, is responsible for heating the earth, मतलब ये अर्थ के हीटिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है, और हम इसे ग्रीन हाउस इफेक्ट्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is ईटोफिकेशन, ठीक है, what is eutrophication, eutrophication क्या है? तो देखो, washing washing of residual fertilizers into water bodies by rain cause fast growth of weeds which consume most of dissolved oxygen. मतलब जो फर्टिलाइजर्स होते हैं, ठीक है, वो वाटर बॉडीज में जाते हैं और उससे जो वाटर बॉडीज में जो वीड्स हैं, ठीक है, वीड्स जो होती हैं, ठीक है, वो वाटर बॉडीज की जो ऑक्सीजन है उसको एक तरह से कंज्यूम करती है एंड उस वाटर बॉडीज में से ऑक्सीजन को डिफिशियंसी करती है, मतलब ऑक्सीजन की ऑक्सीजन को कंज्यूम करके ऑक्सीजन की कमी करती है और इससे एक्वाटिक जो एनिमल्स हैं उनके लिए ऑक्सीजन कम पड़ जाती है और उनकी डेथ हो जाती है। This loss of dissolve oxygen in the water, यानी कि पानी में जो ये डिजॉल्व ऑक्सीजन का लॉस होता है, ठीक है, उस लॉस के कारण जो है न्यूट्रिएंट इनरिचमेंट हो जाता है, इसे बोलते हैं हम you eutrophication, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, list any two causes of air pollution. Air pollution के दो कॉजेज बताने हैं। तो यहाँ पर देखो, यह है आंसर डी का। पहला है industries and factories emit harmful gases like sulphur dioxide and chlorine and dust which also add the air pollution. मतलब इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज से जो हार्मफुल गैस रिलीज होती है, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, वो एयर पोल्यूशन को क्रिएट करती है।
और सेकंड है थर्मल पावर प्लांट्स और न्यूक्लियर पावर प्लांट जो होते हैं उनसे भी हार्मफुल गैसेज जो है प्रोड्यूस होती हैं, सल्फर डाइऑक्साइड वगैरह, और कुछ रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स भी प्रोड्यूस होते हैं जिनसे भी जो है एयर पोल्यूशन होता है। ठीक है, यहाँ पर सिर्फ टू रीजन टू कॉजेज पूछे थे, बाकी और भी काफ़ी कॉजेज हो सकते हैं। नेक्स्ट हम देख रहे हैं लॉन्ग टाइप के Question Answers, जिनमें पहला क्वेश्चन है what are the effects of global warming. Global warming के क्या इफेक्ट्स हैं? ठीक है, तो उसका आंसर है global warming is a major environment issue in the present time. मतलब प्रेजेंट टाइम ग्लोबल वार्मिंग एक बहुत बड़ा मेजर एनवायरनमेंट इशूज है। It will result in the melting of glacier, इससे ग्लेशियर मेल्ट होते हैं, and polar ice ice caps, ठीक है, ये भी मेल्ट होते हैं, and rising the sea level और सी लेवल राइज होता है, and causing flood in coastal and low lying areas, मतलब इससे कोस्टल और लो लाइंग एरियाज में फ्लड होता है। Global warming has become a major concern world wide, मतलब ग्लोबल वार्मिंग पूरे वर्ल्ड वाइड के लिए मेजर कंसर्न बन चुका है। कंट्रीज आर साइनिंग एग्रीमेंट, ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज है जो कि एग्रीमेंट साइन कर, करती है। Reduce of emission of the green house gases, मतलब ग्रीन हाउस गैसेज के एमिशन को रिड्यूस करने के लिए। ठीक है, ऐसा ही एक एग्रीमेंट है जिसे क्योटो प्रोटोकॉल कहते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल भी इन ग्रीन हाउस गैसेज के रिड्यूस रिड्यूस पर काम करता है, रिडक्शन पर काम करता है कि भाई ये गैसेज कम हो जाएँ ताकि अर्थ का एटमॉस्फेयर टेम्परेचर ना बढ़े, ठीक है, और ग्लो ग्लोबल वार्मिंग ना बढ़े। ये क्वेश्चन वन का आंसर है। नेक्स्ट है question number second, what is water pollution, list its sources. Water pollution क्या होता है, इसके सोर्सेज बताना। सेकंड क्वेश्चन का आंसर है कि water pollution can be defined as the contamination of water bodies, मतलब वाटर बॉडीज में जो कॉन्टामिनेशन हो जाता है उसे हम वाटर पोल्यूशन कहते हैं। And water pollution is caused when water bodies such as जैसे रिवर्स है, लेक्स है, ओशियंस है, ठीक है, और ग्राउंड वाटर है एंड एक्वाफायर्स है, गेट कॉन्टामिनेटेड, जब वो कॉन्टामिनेटेड हो जाते हैं विद इंडस्ट्रियल वेस्ट या फिर एग्रीकल्चर इन्फ्लुएंस से, तो वाटर कॉज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड है what is the potable water. Potable water क्या है और what are its characteristics, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो देखो पोर्टेबल वाटर क्या है, जो पीने का पानी होता है उसे हम पोर्टेबल वाटर कहते हैं। तो मैंने लिखा है यहाँ पर, इसी का आंसर है। Water that is suitable for drinking, मतलब जो ड्रिंकिंग के लिए सूटेबल है उसे पोर्टेबल वाटर कहते हैं। Potable water is colourless, potable water colourless होता है, ऑडरलेस होता है, ट्रांसपेरेंट होता है और फ्री फ्रॉम हार्मफुल केमिकल्स, और हार्मफुल केमिकल्स से फ्री होता है। ठीक है, ये आंसर है, you can write.
नेक्स्ट क्वेश्चन है how can air pollution be reduced, हम एयर पोल्यूशन को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? तो उसका आंसर है देखो ये वाला, an individual can reduce air pollution by, कैसे रिड्यूस कर सकते हैं हम? तो देखो avoiding the use of cars as much as possible and by using public transport, मतलब हमें पर्सनल व्हीकल्स को यूज करने के बजाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करना चाहिए वेन एवर पॉसिबल, अगर पॉसिबल है तो। नेक्स्ट है second, why not using vehicles for short distances, short distances के लिए हमें व्हीकल्स यूज नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है third, by using clean fuel, ठीक है, क्लीन फ्यूल हमें यूज करना चाहिए, जैसे एलपीजी है, सीएनजी है, ठीक है, ये वाले फ्यूल यूज करना चाहिए हमें instead of petrol diesel, petrol diesel के बजाय। नेक्स्ट फोर्थ है always disposing the garbage properly, और हमें गार्बेज को प्रॉपरली डिस्पोज करना चाहिए, not burning, यानी कि उसको बर्निंग नहीं करना चाहिए क्योंकि बर्निंग से तो हार्मफुल गैसें प्रोड्यूस होती है और वही पॉल्यूशन होता है। Next question, next fifth point है controlling the emission of the from emission from vehicles and households, ठीक है, व्हीकल्स और हाउस होल्ड चिमनीज होती हैं उन पर जो इमिशन होता है यानी कि उनसे जो हार्मफुल गैसें निकलती है उन पर हमें कंट्रोल करना चाहिए, ठीक है, ये आपके पॉइंट से कुछ आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला, explain how the city water works make river water safe for drinking, ठीक है, मतलब रिवर वाटर को हम ड्रिंकिंग पर्पज के लिए कैसे सेव कर सकते हैं। तो इसका आंसर देखो, in cities water treatment plant clean water from rivers and lakes before it is sent to be homes. मतलब सिटीज़ में जो है वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में वाटर को क्लीन किया जाता है घर पर भेजने से पहले। उसके लिए कुछ स्टेप्स हैं जो कि वाटर प्योरीफिकेशन में होते हैं, वो आपके ये हैं। पहला है sedimentation, the water that is pumped from river, जो रिवर से पानी लिया जाता है उसको एक टैंक में अलाउ किया जाता है स्टैंड के लिए, मतलब स्टैंड मतलब खड़े रहने के लिए या फिर उस पानी को भरा रहने के लिए अलाउ किया जाता है कुछ टाइम तक, ताकि हैवी और सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं वो सेटल डाउन हो जाए बॉटम में, ठीक है, मतलब उस टैंक के बॉटम में वो पार्टिकल सेटल डाउन हो जाए। इस प्रोसेस को बोलते हैं सेडिमेंटेशन। आगे सेडिमेंटेशन के बाद फिल्ट्रेशन कर लेते हैं। The water is then filtrate through thick layer of sand and gravel, मतलब उस पानी को फिल्टर कर लेते हैं कुछ देर के बाद में। और फिर है एरिएशन, फिर उसमें air under pressure is blown, मतलब उसमें एयर छोड़ी जाती है अंडर प्रेशर, ठीक है।
और जो कि कुछ हद तक केमिकल्स को, सॉरी, हार्मफुल जर्म्स को वो किल कर देती है। कौन? एयर, एयर, ठीक है, एरेशन प्रोसेस में। नेक्स्ट है क्लोर, क्लोरीनेशन, मतलब क्लोरीन की गोलियाँ या फिर क्लोरीन की टैबलेट्स या फिर क्लोरीन ऐड किया जाता है, ठीक है, उस एरेटेड वाटर में तक is disinfected by using chlorine, मतलब क्लोरीन से पानी को डिसइनफेक्टेड किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो पानी है वो एक तरह से आ, होम सप्लाई के लिए भेज दिया जाता है। आगे हम देख रहे हैं हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स के क्वेश्चन, जिनमें पहला क्वेश्चन है green house effects is necessary evil justify, मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट्स एक नेसेसरी इविल है, इसको जस्टिफाई करना है। तो देखो ग्रीन हाउस से इफेक्ट से occurs due to the presence of gases such as carbon dioxide. Green house effects जो होता है, अभी हमने जस्ट पहले भी पढ़ा था, एटमॉस्फेयर में जब कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस का जो लेवल है, ठीक है, बढ़ जाता है, तब जाके ग्रीन हाउस इफेक्ट्स कॉज होता है। Carbon dioxide is release during the respiration, respiration से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है by the living organism and this carbon dioxide goes into the atmosphere, ये एटमॉस्फेयर में जाती है और वहाँ पर ये कॉजेज करती है ग्रीन हाउस इफेक्ट्स को, ठीक है। इसलिए हम कह सकते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट्स जो है एक तरह से नेसेसरी इविल है, मतलब जानलेवा है, ठीक है, क्योंकि हम जो है सी टू को हमेशा रिलीज करेंगे, क्योंकि सी टू को रिलीज करे बगैर हम रहेंगे नहीं, और रहेंगे नहीं तो सिंपल सी बात है ये एटमॉस्फेयर टेम्परेचर को इंक्रीज करेगी और ग्रीन हाउस इफेक्ट इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which fuel is government instituting to use vehicles, मतलब गवर्नमेंट जो है कौन से फ्यूल के बारे में कहती है कि भाई व्हीकल्स में यूज़ करो, तो वो सीएनजी के बारे में कहती है। Will it helpful, क्या सीएनजी हेल्पफुल हो रहा है एयर पोल्यूशन में? If yes तो हाउ, मतलब कैसे। तो देखो इसका आंसर है कि गवर्नमेंट जो है हमें इंस्टिट करती है कि हम सीएनजी मतलब कंप्रेस्ड नेचुरल गैस को यूज़ करें, ठीक है, व्हीकल्स में, क्योंकि सीएनजी जो होती है, ठीक है, will helpful in reducing air pollution, air pollution को रिड्यूस करने में सीएनजी हेल्पफुल है, क्योंकि सीएनजी एक क्लीनर, क्लीन फ्यूल है, ठीक है, और सीएनजी जो है वन होती है कम्प्लीटली, ठीक है, does not leave any residue, और वो पूरी वन होती है, कम्प्लीटली वन होती है, वो कोई भी रेसिड्यू लीव नहीं करती, मतलब कोई रेसिड्यू छोड़ती नहीं है, ठीक है। इसलिए जो है गवर्नमेंट हमें ये कहती है कि आप सीएनजी यूज करो इंस्टेड ऑफ पेट्रोल डीजल।
आगे देख रहे हैं हम वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन, जिनमें पहला क्वेश्चन है the student of school are participating in a cleanliness drive, ठीक है, and they go to be river in the city every Friday. मतलब जो बच्चे हैं वो स्कूल में स्कूल में पार्टिसिपेट करते हैं क्लीननेस प्रोग्राम में, और वो हर रिवर को हर मतलब हर फ्राइडे को रिवर के पास जाते हैं और वहाँ पर कुछ प्लास्टिक बैग्स वगैरह जो पड़े रहते हैं उनको कलेक्ट करते हैं। And they also educate the slums dwellers, मतलब वो स्लम्स में रहने वाले लोगों को भी एजुकेट करते हैं the ill effect of the polluting rivers, मतलब रिवर्स को पोल्यूट करने के क्या क्या इल इफेक्ट हैं उनके बारे में। This effect has helped to lower population in river by twenty percent. What values the student exhibit, तो यहाँ पर जो स्टूडेंट है कौन सी वैल्यू को एग्जिबिट कर, तो देखो इसका आंसर है the student exhibit the value of the cleanness. Student cleanness की वैल्यू को एग्जिबिट करते हैं, वो समझाते हैं एंड वो केयर करते हैं टूवर्ड्स द एनवायरनमेंट, मतलब एनवायरनमेंट के प्रति वो केयरफुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है Sanjana went to her native. Sanjana अपने नेटिव के पास जाती है, नेटिव विलेज में जाती है सॉरी, एंड समर्स में, और शीशा और वह देखती है villagers took up water from well. Villagers जो है वेल से पानी लेके आते हैं, विच वाज वेरी डर्टी, जो कि बहुत गंदा होता है और स्मेली होता है। और शी सजेस्टेड, तो वह सजेस्टेड करती है अपने ग्रैंडफादर को कि who is a sarpanch of the village, मतलब ठीक है, to put some chlorine tablets. वो सजेस्ट करती है कि भाई गांव में सरपंच कौन है और वो क्लोरीन की टैबलेट्स जो है इनमें पुट करें, मतलब बैल में डालें। इज हर सजेशन करेक्ट, क्या uh, संजना का सजेशन करेक्ट है, और संजना कौन सी वैल्यू को यहाँ पर एग्जिबिट करती है, तो इसका आंसर तो देखो yes Sanjana suggestion is correct, Sanjana का सजेशन करेक्ट है। संजना एग्जिबिट करती है values of the cleanliness, cleanliness की वैल्यू को संजना एग्जिबिट करती है। And empathy towards the villagers, और वो विलेजर्स के प्रति एम्पैथी को शो करती है, ठीक है, एम्पैथी को शो करती है। तो बच्चों ये आपका चैप्टर कंप्लीट है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो please I request you to कि आप इस वीडियो को अपने क्लासमेट्स के साथ में ज़रूर शेयर करें, अपने और जो छोटे भाई बहन हैं उनके साथ में भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि वो इस वीडियो को देखें। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, ये मेरे आपसे रिक्वेस्ट है। और इस बुक के सारे चैप्टर्स का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसमें एक्सप्लेनेशंस वीडियो और क्वेश्चन आंसर वाले वीडियोज जो हैं तो वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप किसी भी चैप्टर को देख सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।